टाटा मोटर्स अपने नेकसन फेसलिफ्ट, हैरियर फेसलिफ्ट और पंच ईवी जैसे कई कार्ज के अपडेट पर काम कर रही है कार निर्माता अपडेटेड हैरियर का आने वाले हफ्तों में कुलासा करने वाली है जिसे इस साल अक्टूबर में लॉच किया जाना है जैसा की इंटरनेट पर नया स्पाई शॉर्ट शेर किया गया है जिससे पता चलता है कि फेसलिफ्ट हैरियर के टेलगेट पर LED लाइट बार दिया जाएगा इसमें दोनों तरफ रैपराउंड LED टेल लाइट्स का नया सेट दिया जाएगा इसके अलावा स्प्लिट हेडलेंट सर्फ, नया ग्रिल, आगे और पीछे नये डिजाइन के बंपर्स और नये अलोई वील्स के सेट जैसे फीचर्स दिये जाएंगे अंदर की बात करें, तो 2023 हैरियर में शोकेस की गई टाटा कर्व कांसेप्ट की तरह दो स्पोक स्टीरिंग रील, नया ग्या लिवर, नया सेंटर सेंटर कॉंसोल पर फॉक्स वुड फॉक्स वुड आने की उम्मीद है मौजूदा मौडल में पहले से ही पैनारोमिक संरूफ, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक, 10.25 इंच टचस्क्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टम और आटोमाटिक क्लाइमेट कंट्रोल जैसे फीचर्स के साथ आ रही है आने वाली हैरियल फेसलिफ्ट 2.09 लीटर क्रायोटेक डीजल इंजन होने की उम्मीद है जो 168 बीएचपी का पावर और 350 इंएम का टॉप जनरेट करेगा इसके इंजन को 6 स्पीड मैनुवल और आटोमाटिक ट्रैंसमिशन के साथ जोड़ा जा सकता है साथ ही इसे एक 5 लीटर तर्बो पेट्चोल इंजन के साथ ओफर किया जा सकता है जिसे आटो एक्स को 2023 में दिखाया गया था